Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. <clears throat> आज इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Class-8 में जो चैप्टर नंबर 14 है Mensuration. मैं इससे पहले आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने सिक्स क्लास की जो DAV की बुक है वो कंप्लीट की है। अब मैं यहाँ एट्थ क्लास का और सेवन्थ क्लास की वीडियोस भी साथ में डालूंगी, तो इसमें मैं आज स्टार्ट कर रही हूँ चैप्टर नंबर 14 Mensuration में क्वेश्चन नंबर 1 है, find the area of a trapezium whose parallel sides are 57 centimeter and 33 centimeter and the distance between them is 13 centimeter। ठीक है, अब ये इससे पहले आपने सेवन्थ क्लास आप पढ़ के आए हो तो आपने वहाँ पर ट्रेपीजियम वर्ड नहीं सुना है। ठीक है, तो आप ये फर्स्ट टाइम सुन रहे हो तो मैं आपको बता देती हूँ कि ट्रेपीजियम हमारा इस टाइप की एक फिगर होती है, क्लोज फिगर है। ठीक है, इस टाइप से एक फिगर होती है। इसमें ट्रेपीजियम में क्या स्पेशल चीज़ होती है, वो ट्रेपीजियम भी एक क्वाड्रिलेटरल ही होता है, मतलब उसकी फोर साइड्स होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से देखिए A B, B C, C D और डी ए, ये फोर साइड्स हैं। लेकिन ट्रेपीजियम में हमारा क्या होता है, उसमें one pair of parallel side होता है, मीन्स अपोजिट साइड का एक पेयर उसमें कैसा होगा, पैरेलल होगा। तो जैसे आपको यहाँ दिख रहा होगा ए बी और डी सी, यहाँ पर ये कैसी हैं, पैरेलल साइड्स हैं। तो ये आपका क्या है, एक ट्रेपीजियम है। क्या होता है ट्रेपीजियम में, one pair of parallel side, सिर्फ एक पेयर, मतलब अपोजिट साइड का सिर्फ एक पेयर पैरेलल होता है। ठीक है, ये नॉन पैरेलल है और ये दोनों कैसी हैं, पैरेलल। ठीक है, अब क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, तो हमें इसमें देखो क्या दिया है, फाइंड द एरिया। मुझे इस फिगर है ये जो इसका एरिया बताना है, इसको हम ट्रेपीजियम बोलते हैं। हुज पैरेलल साइड्स आर, इसकी ये वाली, ये वाली साइड और ये वाली दोनों पैरेलल हैं। ठीक है, और इनकी लेंथ कितनी दी हुई है, 57 सेंटीमीटर एंड 33 सेंटीमीटर। तो अब आपको यहाँ ये छोटी दिख रही है और ये वाली बड़ी दिख रही है, तो बड़ी हम यहाँ पर लिखेंगे ये 57 सेंटीमीटर, ठीक है, और एक है ये 33 सेंटीमीटर। ठीक है, और हमें दिया है and the distance between them. अब आप यहाँ से देखो, ये जो, ये जो दो यहाँ पर ये पैरेलल लाइन है, लाइन सेगमेंट्स है, इनके बीच का डिस्टेंस, जैसे यहाँ से ये ए से ई तक जितना डिस्टेंस ए ई है, आप इसको यहाँ पर कहीं पर भी मेज़र कर लो, वो सेम रहता है। ठीक है, तो मुझे इनके बीच का ये जो डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, वो दिया हुआ है 13 सेंटीमीटर। ठीक है, अब मुझे इसका क्या फाइंड करना है, मुझे इसका एरिया फाइंड करना है। ठीक है, तो हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं इसको। हम यहाँ पर लिखेंगे इस, ये जो फिगर है इसका एरिया क्या होगा, तो मैं यहाँ लिखूँगी एरिया ऑफ ट्रेपीजियम। ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है, ये आपको लर्न करना है, वो क्या है इसमें one by two into sum of parallel sides, sum of parallel sides और मल्टीप्लाई में आएगा आपका हाइट। ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है। एक बार दोबारा से रिपीट कर देती हूँ, one by two sum of parallel side multiply by height. ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास आएगा one by two into sum of parallel side. यहाँ पर हमें कित हमें निकालना पड़ेगा कि सम ऑफ पैरेलल साइड्स आ कितना रहा है। ठीक है, तो पैरेलल साइड यहाँ पर ये थर्टी थ्री है और ये फिफ्टी सेवन है, इन दोनों का मुझे सम करना है, मतलब ऐड करना है। थर्टी थ्री और फिफ्टी सेवन को क्या करना है, add. Thirty three plus fifty seven into height, height मतलब इन दोनों के बीच में हमें दिया हुआ है, and the distance between, distance को ही हाइट बोलेंगे, तो वो कितनी दी हुई है, थर्टीन। ठीक है, तो बस हम इसको अब सोल्व कर लेंगे। One by two into thirty three और फिफ्टी सेवन को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, मैं यहाँ रफ वर्क में ऐड, ये इधर मैंने राइट हैंड साइड लाइन लगा रखी है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, seven plus three ten zero one, five plus three eight और वन नाइन, तो यहाँ पर आएगा नाइन्टी मल्टीप्लाई बाई थर्टीन। ठीक है, बस अब हम इसको कैंसिल करेंगे, इसको कैंसिल करेंगे, टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट एंड टू फाइव ज़ार टेन, तो यहाँ पर ये आएगा forty five multiply by thirteen. ठीक है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फाइव को थर्टीन से, thirteen five ज़ार sixty five, thirteen four ज़ार फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में सिक्स ऐड कर देंगे तो हमारा कितना आएगा फिफ्टी एट, तो यहाँ से आएगा फाइव एट फाइव। ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिया तो इनको आया फाइव एट फाइव, और ये सारा हमारा सेंटीमीटर में है। ठीक है, लेकिन हमें पता है एरिया जब भी हम फाइंड करते हैं तो वो किस में होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर में, तो हमारा आंसर आ जाएगा फाइव एट्टी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर।